Hello friends, welcome back to Mahira'z Kitchen. तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं चिकन फ्राई और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनने वाला है ये चिकन, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ज़्यादा लोगों की शिकायत होती है कि जब हम चिकन फ्राई करते हैं ना तो मसाले उससे निकल जाते हैं। तो आज हम बताने वाले हैं कि कैसे नहीं मसाले निकलेंगे, उसमें क्या डालना है हमें। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे चिकन। चिकन को हमने नींबू और नमक के पानी में अच्छे से वॉश कर लिया है, दस मिनट के लिए भिगा के रख दिया हुआ था, आधा नींबू डाल के और एक चम्मच नमक डाल के, क्योंकि इससे क्या होता है ना, नमक नींबू डालने से मसाले जो इसमें स्मेल होती है ना वो बिल्कुल निकल जाती है और बिल्कुल साफ़ हो जाता है चिकन। और इसके साथ कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे हमने प्याज ली है आधी, हरी मिर्च है, लहसुन है एक फूल, एक चम्मच ज़ीरा है, आधा चम्मच है काली मिर्च और दो मैंने हरी इलायची ली है। इन सारे मसालों को हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लेना है। ग्राइंडिंग जार ले लेते हैं, उसमें सारे मसालों को ऐड कर देंगे। बिल्कुल बारीक हमें पेस्ट बनाना है। अगर आप चाहें तो ये जो हमने खड़े मसाले लिए हैं आप इसकी जगह पाउडर के मसाले भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारे मसालों को इसमें डाल दिया है और अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो कब इसको ढक के और इसको ग्राइंड करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरह का भी हुआ है, इसमें हमने पानी नहीं ऐड किया है। तो अब थोड़ा सा इसमें दो चम्मच के करीब, छोटा चम्मच के करीब हम इसमें पानी डाल देंगे और उसके बाद दोबारा से इसे ग्राइंड कर लेंगे ताकि एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए, बिल्कुल बारीक सा। ये देख सकते हैं कुछ इस तरह का होना चाहिए, बिल्कुल दरदरा नहीं करना है। और ये हमने पीस ले ली है, चिकन की लेग पीस हमने ली है। और जो मोटी साइज़ होती है, जहाँ पे मोटा होता है ना वहाँ पे हमें कट लगाना है। ये देख सकते हैं आप, इस तरह से गहरे कट लगा देने हैं। और सारे मैंने दो कट लगाए हैं इसमें, आप तीन कट भी लगा सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं जहाँ पे मोटी पीसेस है वहाँ पे मैं कट लगा रही हूँ। तो इस तरह से कट लगा के रख देना है। तो सारी मोटी पीसेस में हम कट लगा लेंगे, बाकी जो छोटी की पीसेस हैं उसमें हम नहीं लगाएंगे। अगर आप चाहें तो फॉक से कट कर सकते हैं उसको। तो ये मैंने कुछ छोटी पीसेस ली हैं और लेग पीस ली हैं। तो इन सारे को इसमें ऐड कर देते हैं बाउल में। तो ये मैंने डाल दिया है इसमें एक बाउल में। और उसके बाद जो हमने मसाले को ग्राइंड किया हुआ था इसको भी इसमें डाल देते हैं सारे मसाले। तो ये देखिए मसाले बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड हुए हैं, बिल्कुल बारीक सा हमें स्मूथ सा पेस्ट चाहिए, बिल्कुल वैसे ही बना है। तो सारे मसाले हमने इसमें मसाले डाल दिए। उसके बाद इसमें डालेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। और मैंने आधा नींबू का रस लिया है, इसे भी डाल देते हैं। और आधा चम्मच है कसूरी मेथी, इसको अच्छे से क्रश कर लिया है, इसे भी डाल देते हैं। और इसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच मैंने लिया है धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला, हल्दी पाउडर डालेंगे आधा चम्मच, और एक चम्मच डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर के लिए डाल रहे हैं, कलर थोड़ा अच्छा आएगा। अगर आप चाहें तो कलर भी डाल सकते हैं इसमें। और दो चम्मच मैंने लिया कॉर्नफ्लोर। इन सारे को अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है अच्छे से हाथों से और इसमें जो मसाले हमने लिए हैं ना, अच्छे से मिक्स कर लेना ताकि ये पूरे चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इसको आराम से बिल्कुल मिला लें और जो हमने कट लगाए हैं उस कट में भी अच्छे से हमें मसाले को भर देना है। ये देख सकते हैं, बिल्कुल जल्दबाजी ना करें, आराम से मसाले मिला लें और सारे कट में अच्छे से मसालों को अंदर तक भर लें ताकि जब हम फ्राई करेंगे चिकन को तो अंदर तक आपको फ्लेवर मिलेगा इसको। और इसे हमें मैरिनेट करने के लिए रख देना है दो से तीन घंटे के लिए। तो देखिए इस तरह से मैंने कट में, सारे कट में पीसेस में लगा लिए हैं मसालों को। इस तरह से आराम से आपको सारे पीसेस में लगा लेना है। तो ये मैंने लगा दिया है और उसके बाद इसमें डाल देते हैं एक अंडा, जिससे जो हम फ्राई करेंगे ना जब चिकन को तो बिल्कुल भी मसाले निकलेंगे नहीं, आप आराम से फ्राई कर सकते हैं। तो अंडे भी मिक्स कर लेते हैं इसमें। अगर आपको लगे कि ज़्यादा पतला हो गया तो आप इसमें बेसन भी ऐड कर सकते हैं, दो चम्मच या एक चम्मच बेसन डाल सकते हैं। वैसे हम इसको मैरिनेट करने के लिए जब रख देंगे ना तो ये अच्छे से इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने रख दिया है और तीन घंटे के बाद मैंने इसे निकाला है। तीन घंटे के लिए मैंने इसे रखा हुआ था मैरिनेट करने के लिए। आपके पास जितना टाइम हो आप उतनी देर के लिए रख सकते हैं या फिर ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हैं, क्योंकि जितना देर हम रखते हैं ना इसको उतना ही मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो जाता है चिकन में और बहुत अच्छा टेस्ट आता है, फ्लेवर भी बहुत अच्छा इसका आता है। तो ये देखिए इसको मैंने रख दिया है। तो अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से तेल गर्म हो गया। उसके बाद गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे, उसके बाद ही डालेंगे। डायरेक्ट हम नहीं बिल्कुल गर्म तेल में डालेंगे क्योंकि इसमें हमने अंडा डाला है और अंडा डालने के बाद इसमें कलर बहुत जल्दी आ जाता है, तो आप ध्यान रखें इस चीज़ का। और उसके बाद इसमें सारे पीसेस हम डाल देंगे जितनी की आ जाएंगी इसमें। तो इस तरह से इसमें डाल देते हैं पीसेस को। ये मैंने डाल दी हैं इसमें सारे पीसेस। अब इसे हम आराम से फ्राई करने देंगे। अभी इसे हम बिल्कुल भी पलटेंगे नहीं। थोड़ा सा जब नीचे अच्छे से क्रिस्प हो जाएगा, इसमें हल्का सा कलर आ जाएगा, तभी इसको चेंज करेंगे इसकी साइड को। और इसमें टाइम बारह से पंद्रह मिनट लग जाते हैं इसको फ्राई होते वक्त। आराम से इसे फ्राई होने दें, वरना जो अंदर से कच्चे रह जाएंगे जल्दीबाजी में अगर आप कर लेंगे तो। तो ये मैंने इसकी साइड चेंज कर दी है, उलटते पलटते इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारी सारी पीसेस फ्राई हो चुकी है, तो इसे हम निकाल देते हैं। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गई। तो दूसरा भी इसी तरह से हम डाल के फ्राई कर लेते हैं। ये हमारी chickenfry बन के रेडी हो चुकी है। तो, तो वीडियो कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर बताइएगा कि कैसा बना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you.